हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में और आज हम बनाने जा रहे हैं रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, बहुत ज़्यादा टेस्टी छुहारे की मिठाई। और इस मिठाई की सबसे ज़्यादा खास बात ये है कि ये मिठाई मिल्क केक और डोडाबर्फी के जैसे ही लगती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है और सभी लोग इसे बहुत ही पसंद से खाएँगे। तो तीज त्यौहार पे आप भी इस तरह की ये जो मिठाई है छुहारे की, इसे ज़रूर बनाएँ और अपने घर परिवार के सभी लोगों को खिलाएँ। तो चलिए हम इसे बनाते हैं इस मज़ेदार और टेस्टी मिठाई को। तो यहाँ पे देखिए गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रख दिया है और यहाँ पे फुल क्रीम मैंने मिल्क ले लिया है। तो यहाँ पे हाफ़ लीटर मैंने मिल्क ले लिया है। तो पूरा दूध मैंने यहाँ पे कढ़ाई में मैंने डाल दिया है और इस तरह से गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए दूध को हमें चलाना है। तो जब तक दूध में अच्छी तरह से उबाल आता है, तब तक दूसरी तरफ़ हम यहाँ पे छुहारे को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम छुहारा ले लिया है और यहाँ पे हमें इसको चाकू से कट करना है। तो इस तरह से बीच में से कट कर देना है और इसमें जो बीज है उसको हम साइड में रख देंगे क्योंकि बीज की हमें बिल्कुल भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद छुहारे के हमें छोटे छोटे पीसेस इस तरह से कट कर लेना है। और एक बात और, यहाँ पे जो पीसेस हम कट कर रहे हैं, छोटे ही कट करेंगे ताकि बाद में मिक्सर में पीसते टाइम ये जल्दी से पीस जाएँ। तो इस तरह से हम सारा छुहारा यहाँ पे साफ़ करके, बीज को हटा के और पूरा छुहारा अच्छी तरह से कट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए दूध में हमारे अच्छी तरह से उबाल आ गया है और दूध को हमें इस तरह से चलाना है ताकि दूध जो है कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपकना नहीं चाहिए। तो इस बात का खास यहाँ पे ध्यान रखना है कि दूध बिल्कुल भी कढ़ाई में ना चिपके। अब यहाँ पे देखिए छुहारे को मैंने साफ़ कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे एक पैन ले लेंगे और इसमें एक चम्मच भर के घी डाल देंगे और इसमें छुहारे को हम डाल देंगे और कम से कम तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे हम इस छुहारे को अच्छी तरह से घी में भून देंगे। इससे क्या होगा, जो छुहारे का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो छुहारा हमारा भून चुका है, अभी इसको हम एक प्लेट में निकाल के और इसको ठंडा कर लेंगे। तो देखिए, छुहारा हमारा अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। अभी हमें इसको पीसना है। तो पीसने के लिए आप दो चीज़ों का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं या आप खलबत्ता जो होता है उसमें भी आप कूट सकते हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए, इस तरह से मैंने दरारा इसको पीस लिया है। तो परफेक्ट यहाँ पे ये अच्छी तरह से जो है पीस गया है। अब इसको हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे दूसरी तरफ़ देखिए, गैस पे रखा हुआ जो है दूध है, गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, कलर भी इसका थोड़ा सा गोल्डन में दिख रहा है। यानी हमने यहाँ पे आधा लीटर दूध लिए थे तो आधा का आधा यहाँ पे दूध जो है हमारा हो गया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, ये पीसा हुआ छुहारा डाल देंगे। तो यानी आधा लीटर दूध है तो जब आधा दूध जल जाए मीडियम फ्लेम पे, उसके बाद हमें इसमें छुहारा डाल देना है। तो ये देखिए, इस तरह से चलाना है, कंटिन्यू हम चलाएँगे, बिल्कुल भी स्टॉप नहीं होना है। और एक बात का ध्यान रखना है कि जो यहाँ पे दूध है, कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपकना नहीं चाहिए। तो इस तरह से चला चला के हम अच्छी तरह से यहाँ पे इसको पकाएँगे। तो यहाँ पे हम देखिए क्या करेंगे, सौ ग्राम यहाँ पे हम डाल देंगे खोआ। खोवे से जो ये मिठाई का जो टेक्सचर वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए, खोवे को मैंने छोटे छोटे बिल्कुल भी नहीं कट किए थे तो बड़े बड़े पीसेस मैंने इसमें डाल दिए क्योंकि देखिए गर्माहट से वो ऐसे ही पिघल जाएगा कढ़ाई में। उसके बाद हम इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। तो ये देखिए पूरा छुहारे ने और खोए ने मिल्क को ऑब्जर्व कर लिया है अच्छी तरह से और पूरा यहाँ पे देखिए ड्राई हो गया है। और इस तरह से हमें चलाते रहना है। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो रखना है। तो अच्छी तरह से देखिए मिठाई हमारी पक चुकी है। अब यहाँ पे हम आधा बाउल इसमें डाल देंगे चीनी। अगर आप गुड़ पसंद करते हो तो आप टेस्ट के अनुसार गुड़ भी इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद देखिए फिर से हमें चीनी को अच्छी तरह से यहाँ पे चला चला के मिलाना है। तो चीनी हमारी यहाँ पे अच्छी तरह से देखिए मिल गई है। आप देख सकते हैं कि जो मिठाई का कलर है अभी हल्का सा चेंज हो गया है, यानी कि थोड़ा सा पहले वाइट दिख रहा था, लेकिन अभी ये पूरा अच्छी तरह से गोल्ड में दिख रहा है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे चार इलायची कूट के डाल देंगे। तो इसमें इलायची चला जाएगा। इसके बाद फिर से हमें अच्छी तरह से इलायची को मिठाई के साथ मिक्स कर देना है और गैस हमें ऑफ़ कर देना है, क्योंकि हमारी मिठाई अब बन के रेडी हो चुकी है। तो परफेक्ट एकदम देखिए बन के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे ले लिया है मिठाई का बॉक्स, इसमें हम निकालेंगे। तो बटर पेपर इसमें लगा हुआ है तो बिल्कुल भी झंझट नहीं है बटर पेपर अलग से लेने की। और यहाँ पे हम देखिए थोड़ा थोड़ा करके मिठाई को इसमें बॉक्स में निकाल लेंगे। तो पूरा मिठाई यहाँ पे देखिए बॉक्स में निकाल लिया है। उसके बाद इस तरह से हमें फैला लेना है मिठाई को। तो एक तरफ़ देखिए मैंने मिठाई कर दिया है और इस तरह से टैप करते हुए हमें मिठाई को अच्छी तरह से इसमें बॉक्स में फैला देना है। देखिए इस तरह से टैप करते टाइम क्या होता है, पूरा मिठाई अपने बराबर में आ जाएगा, तो कहीं से भी मोटा पतला बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो देखिए एकदम बराबर यहाँ पे मिठाई आ चुका है अपने शेप में। इसके बाद हम साइड से इसको देखिए इस तरह से बराबर कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए पूरा बराबर अच्छी तरह से ये एक तरफ़ हो गया है। इसमें हम ड्राई फ्रूट्स में डाल देंगे, यहाँ पे कुटा हुआ मैंने लिया है बादाम, तो इसके ऊपर से देखिए बादाम को हम डाल देंगे। अब यहाँ पे ले लिया है काजू, तो छोटे-छोटे मैंने काजू भी कट कर लिए हैं और इसको भी हमें मिठाई के ऊपर इस तरह से चारों तरफ़ से डाल देना है। और इसके बाद इस तरह से देखिए प्रेस देते हुए हमें ड्राई फ्रूट्स को मिठाई के साथ थोड़ा दबा देना है, ताकि मिठाई के साथ हमारे ड्राई फ्रूट्स भी अच्छी तरह से चिपक जाएँगे।
तो ये देखिए, मिठाई यहाँ पे इस तरह से हमने सारी चीज़ें मिला दी हैं। अब इसको हम कम से कम एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तो अभी देखिए, एक घंटा कंप्लीट हो चुका है। मिठाई हमारी बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है। देखिए, इस तरह से चेक कर लेते हैं, बिल्कुल भी ये हाथों में लग नहीं रही, यानी कि हमारी मिठाई बनके तैयार है। अब हम इसे अपने मन चाहे अनुसार कट कर लेंगे। तो आप गोल में भी कट कर सकते हैं, बर्फ़ी शेप में भी कट कर सकते हैं। तो एक तरफ से कट कर लिया है, अभी दूसरी तरफ से भी हम कट कर लेंगे इसको। तो दोस्तों, है ना ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इजी रेसिपी, तो आप ज़रूर इसे बनाएं। अभी रक्षाबंधन आ रहा है तो आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें, बनाइए, खुद भी खाइए, अपने रिश्तेदारों को भी खिलाइए। सच कहूँ, अगर आप बना के खिलाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ मिलने वाली है। तो आप ज़रूर इसे बनाइए, खाइए, खुश रहिए और बहुत ही खुशी-खुशी अपने त्यौहार को मनाइए। कैसी लगी मेरी वीडियो आप लोग ज़रूर मुझे बताएं और साथ में मेरी वीडियो पसंद हो तो मेरे वीडियो को आप लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल मेरा ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.